नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 5 February 2024 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर। वार के स्वामी चंद्रदेव को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज सोमवार है, माघ मास कृष्ण पक्ष की आज दशमी तिथि है, जो सायंकाल पांच बजकर के चौबीस मिनट तक है और इसके पश्चात एकादशी है। अनुराधा नक्षत्र प्रातः सात बजकर के चौवन मिनट तक और इसके पश्चात ज्येष्ठा नक्षत्र है। ध्रुव योग विष्टिकरण है। बात होगी panchang की। चंद्रमा आज वृश्चिक राशि में रहेंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के पचास मिनट से दोपहर बारह बजकर के चौंतीस मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल प्रातः साढ़े सात बजे से नौ बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहुकाल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। प्रिय दर्शकों, आज प्रातः सूर्योदय से सात बजकर के चौवन मिनट तक, जब तक कि अनुराधा नक्षत्र है, सर्वार्थ सिद्धि योग है। कोई आपका विशेष कार्य हो तो इस सर्वार्थ सिद्धि योग में आप उस कार्य को अवश्य ही प्रारंभ कर लीजिए। आज दिव्य महाप्रयोग में शनिदेव से संबंधित चर्चा है। दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की।
गुरु मेष राशि में संचरण कर रहे हैं तो वहीं केतु कन्या में, चंद्रमा वृश्चिक में है तो मंगल और शुक्र युति बनाकर धनु राशि में, सूर्य और बुध की युति मकर में, कुंभ में शनिदेव और राहु मीन में। यह है ग्रह स्थिति। प्रिय दर्शकों, गोचर कुंडली में चंद्रमा आज प्रातःकाल थोड़ी देर के लिए यानी सात बजकर के चौवन मिनट के लिए शनिदेव के नक्षत्र में और इसके पश्चात पूरे दिन बुध के नक्षत्र में होंगे। सोमवार का दिन सौम्यवार और बुध के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण। कौन सी वो राशियां हैं जिनके लिए आज का ये दिन बेहद खास सिद्ध होने वाला है और कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें बेहद सावधान रहने की आवश्यकता है? कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें अपने सभी नए कार्य आज प्रारंभ कर लेने चाहिए और कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें अपने नए कार्य प्रारंभ करने से आज बचना चाहिए? मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातक किस ग्रह का विशेष प्रभाव रहने वाला है आज आप पर? कौन सा वो स्नान है, कौन सा वो दान, कौन सा वो उपाय है जिसे करके आप आज इस दिन को श्रेष्ठ बना सकते हैं? इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो ये है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, दैनिक राशिफल तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है। यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मुहूर्त की। 10 फरवरी दिन शनिवार, वल्लभाचार्य जी की जयंती है और उस दिन से गुप्त नवरात्रि का आरंभ हो रहा है। तंत्र की साधना करने का विशेष अवसर प्रारंभ हो रहा है, विशेष अवसर आपको प्राप्त होने जा रहा है। प्रिय दर्शकों, दिव्य महाप्रयोग की ओर आपको लेकर के चलूं उससे पूर्व बता दूं, यदि आपकी दिलचस्पी ज्योतिष में है तो यहां ऊपर एक लिंक दे रहा हूं, इस लिंक पर चले जाइए। ये एक प्लेलिस्ट है और इस प्लेलिस्ट के सभी वीडियोज एक एक करके देख डालिए। यदि आप ज्योतिष में दिलचस्पी रखते हैं, ज्योतिष को भली भांति सीखना चाहते हैं, समझ लीजिए ये प्लेलिस्ट आपके लिए बेहद उपयोगी सिद्ध होने वाला है। वहीं यदि आपको ज्योतिष के नए-नए अद्भुत और रोचक तथ्य जानने हैं, यूं समझ लीजिए कि ये भी अपने आप में ज्योतिष को सीखने और समझने के लिए इन सूत्रों को आप याद कर लीजिए और किसी की कुंडली में ऐसा दिखे तो उन्हें आप बताइए, सामने वाला आश्चर्य में अवश्य ही पड़ जाएगा। अगर ऐसे रोचक तथ्यों को जानना चाहते हैं तो इसके लिए आप मेरे इंस्टाग्राम और Facebook Page पर इससे जुड़ जाइए। मैं हर दिन ऐसे रोचक तथ्य लेकर के वहां पर उपस्थित होता हूं।
साथ ही साथ यदि आप मुझसे काठमांडू नेपाल में मिलना चाहते हैं तो 16, 17, 18 फरवरी को मैं काठमांडू नेपाल में हूं और 25 और 26 फरवरी को दुबई में हूं। आप इन दोनों ही जगहों पर मुझसे मिल सकते हैं। चलिए चलते हैं दिव्य महाप्रयोग की ओर। प्रिय दर्शकों, पूर्व जन्म से हमारी जो अधूरी चर्चा है आज उसे आगे बढ़ाते हैं और आज हम चर्चा करेंगे शनिदेव का संबंध यदि जन्म कुंडली के षष्ठ से हो, यानी आपकी जन्म कुंडली में षष्ठ भाव में शनिदेव दिखाई पड़े तो एक बात तो तय है कि आपने पूर्व जन्म में कुछ बेहद श्रेष्ठ किया है, बहुत अच्छा किया है। कुंडली में शनिदेव का यहां होना निसंदेह बहुत श्रेष्ठ है। यूं समझ लीजिए कि वो शक्तियां जो औरों के लिए भय उत्पन्न करने वाली हैं, भयकारी हैं, वो आप पर विशेष मेहरबान हैं। वो अदृश्य शक्तियां जिससे आम औरों को खतरा हो, वो आपके लिए सहयोगी हैं और समय-समय पर आपको वो मार्ग बताती रहेंगी, आपका मार्ग प्रशस्त करती रहेंगी। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली के छठे भाव में शनिदेव के होने को बहुत श्रेष्ठ माना गया है। पूर्व में भी इस पर वीडियो बनाकर के मैंने बताया है। ये इस जन्म की बात अब याद रखिएगा, ये बात कभी मत भूलिएगा कि इस जन्म में जो भी आप श्रेष्ठ पा रहे हैं वो कहीं ना कहीं आप ही का पूर्व का बोया हुआ है, आप उसे बस काट रहे हैं। याद रखिएगा कि अब जो बोएंगे फिर आगे काटने का मौका आपको मिलेगा। अभी जो आप काट रहे हैं ये आपके पूर्व का बोया हुआ है। तो जन्म कुंडली के षष्ठ के शनिदेव के बारे में मैंने चर्चा करके आपको बताया था कि यहां से शनिदेव की तीसरी दृष्टि अष्टम भाव पर पड़ती है, जो आयु का भाव है। यहां से शनिदेव द्वादश को और यहां से शनिदेव तीसरे भाव को देखते हैं। इन सभी जगहों पर दृष्टि डाल करके जातक के जीवन को बेहद श्रेष्ठ बना देते हैं। जन्म कुंडली के पंचम भाव को यदि पूर्व जन्म का हम द्वार कहें तो ये जन्म कुंडली का दूसरा भाव होगा। यहां पर शनिदेव का होना, द्वितीय भाव में होना, जातक पूर्व जन्म में कहीं ना कहीं यहां पर अगर शनिदेव, यानी हम ऐसे समझें, एक बार विचार करिए कि ये जन्म कुंडली का दूसरा भाव है। जैसा मैंने कहा कि पंचम भाव यदि पूर्व जन्म का लग्न बन जाए तो षष्ठ भाव जन्म कुंडली का दूसरा भाव बन जाएगा। अब जरा समझिए कि यहां पर द्वितीय भाव में शनिदेव होते हैं तो उनकी दृष्टि कहां कहां पड़ती है। तो द्वितीय भाव में शनिदेव की दृष्टि जो है चतुर्थ पर होती है, अष्टम पर होती है और साथ ही साथ एकादश पर होती है। तो चतुर्थ भाव किसका है? तो चतुर्थ भाव वैराग्य त्रिकोण का लग्न है, अष्टम भाव वैराग्य त्रिकोण का पंचम, परंतु एकादश भाव जो है वो वैराग्य त्रिकोण का, काम त्रिकोण का पंचम है। अब जरा गौर करिए कि जन्म कुंडली में जब शनिदेव की दृष्टि इन दो भावों पर पड़ती है, विशेष करके जन्म कुंडली के जिसके दूसरे भाव में शनिदेव हैं वो भी जानते होंगे, निसंदेह ऐसे लोगों की वाणी में थोड़ी कड़वाहट होती है, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं है।
ऐसे जातकों के अंदर कड़वी वाणी बोलने की आदत होती है, लेकिन कई बार जरूरी नहीं है कि कड़वा बोलने वाला बुरा ही हो। कई बार कड़वा वो लोग भी बोलते हैं या वो लोग ज्यादा कड़वा बोलते हैं जो बहुत सत्य बोलते हैं। एक और बात आपको बता दूं, ये बात मैं तब कह रहा हूं जब शनिदेव किसी पापग्रह से, विशेष करके शनि, राहु इत्यादि से दृष्ट न हो, गुरु से दृष्ट हो। एक बात हमेशा आपको ध्यान रखना है कि ज्योतिष शास्त्र में झूठ के कारक ग्रहों के रूप में राहु और शनि को ही रखा गया है, लेकिन ये बात याद रखिए कि शनिदेव न्यायाधीश हैं और अगर अकेले हैं तो उन्हें झूठ के कारक के रूप में आप नहीं कह सकते। गुरु इत्यादि ग्रहों की दृष्टि से दृष्ट हैं तो ऐसा जातक निसंदेह सत्यवक्ता होगा। अब चतुर्थ भाव जो कि वैराग्य त्रिकोण का लग्न है, यहां पर शनिदेव की दृष्टि वर्तमान, अगर आप आज के समय में मेरे कार्यक्रम को देखते हैं तो मैं क्या कहा करता हूं कि ऐसे जातकों के पास शनिदेव भूमि भवन का सुख तो खूब देते हैं, परंतु उसका सुख लेने नहीं देते। कई बार तो अपने घर से दूर रहने पर बाध्य कर देते हैं। अष्टम पर भी शनिदेव की स्थिति। अब जरा अपने इस परिस्थिति को समझिए। ये दो तरह के लोग हो सकते हैं, जिनके पास इतना है पर समय नहीं है, भागम भाग है, तो जब तक वो भोगने के योग्य होंगे तब तक समय निकल चुका होगा, तो भी जीवन काल में कई बार वैराग्य की उत्पत्ति होती है। बहुत अधिक भोग की चीजों का होना भी हमारे जीवन में वैराग्य की उत्पत्ति कराता है। शनिदेव इन दोनों भावों पर दृष्टि डाल करके वैराग्य की उत्पत्ति जीवन काल में विशेष रूप से करा देते हैं। जातक के अंदर एकाकीपन बहुत बड़ी मात्रा में पाया जाता है, परंतु गौर करिए कि शनिदेव की एक जो दसवीं दृष्टि है वो काम त्रिकोण के पंचम पर है, यानी ये एक स्वाभाविक स्वभाव है कि जो साधु है वो जो भोगी लोग हैं उनको देख करके कहीं ना कहीं सोचता है क्या आनंद है इनके जीवन का, और जो भोगी है वो ये सोचता है कि देखो मैं किस दलदल में फंसा हुआ हूं। यही एक व्यक्त स्वाभाविक स्वभाव है। तो यहां शनिदेव इन दो भावों पर दृष्टि डाल करके निसंदेह जातक के अंदर वैराग्य और एकाकीपन दे देते हैं। और एकाकीपन की सबसे बड़ी बात ही यही होती है कि आप जब ज्यादा एकाकीपन में रहेंगे, लोग आपके पास कम होंगे, तो न तो आप किसी की निंदा करेंगे, न किसी की शिकायत करेंगे, न किसी की बुराई करेंगे, न किसी के लिए षड्यंत्र रचेंगे। लेकिन वहीं शनिदेव की दृष्टि काम भाव पर भी है, सो कहीं ना कहीं काम त्रिकोण के पंचम पर, फलतः जातक के अंदर की ये भावना प्रबल जागृत रहती है। लो लाख धर्म से जुड़ा रहे पर उसके अंदर ये भावना भी सदैव पनपती रहती है कि काश मेरे पास भी अपने लोग होते। अब जन्म कुंडली के षष्ठ भाव में होना इस बात की सूचना है कि इस जन्म में शनिदेव अष्टम पर दृष्टि डालेंगे जो वैराग्य त्रिकोण का पंचम है, तो वैराग्य त्रिकोण जो पूर्व जन्म में था एकदम से लुप्त तो हो नहीं जाएगा, सो इस जन्म में भी आपके पास है। द्वादश पर भी दृष्टि पड़ेगी, यानी पूर्व जन्म का जो वो वैराग्य आपके अंदर जागृत है वो आज भी जागृत रहेगा। जिनकी कुंडली के षष्ठ में शनिदेव हैं वो आजमा करके देख लें, कहीं ना कहीं उनके अंदर एक वैराग्य की वृत्ति हमेशा रहती है। किसी चीज को पा लेने के बाद तुरंत उससे जीवन का उचाट हो जाता है।
और एक दृष्टि शनिदेव तीसरे भाव पर इस जन्म में भी डालेंगे जो कि काम त्रिकोण का नवम है। लेकिन याद रखिएगा, काम त्रिकोण का नवम धर्म से जुड़ा हुआ है। नवम हमेशा धर्म से ही जुड़ा होता है, भाग्य से ही जुड़ा होता है। अब यहां पर इस जन्म में जातक अगर गुरु इत्यादि ग्रहों से दृष्ट हैं तो भटकेगा नहीं, कहीं ना कहीं धर्म से जुड़ा रह जाएगा, आगे बढ़ेगा। लेकिन अगर ऐसे शनि राहु इत्यादि से दृष्ट हैं तो इसका मतलब है कि ऐसे जातक ने, यहां एक बात और ध्यान से समझ लीजिएगा, शनि यदि कुंडली के षष्ठ में राहु इत्यादि से भी दृष्ट और युक्त होते हैं तो इसमें कहीं कोई दो मत नहीं कि जो मैंने बात कही कि ऐसी शक्तियां जो दूसरों के लिए भयप्रद है वो ऐसे जातकों के लिए सहयोगी होगी, वो राहु से दृष्ट होने पर भी है। लेकिन ये बुरी शक्तियां विशेष रूप से होंगी। ऐसे जातक ने पूर्व जन्म में कहीं ना कहीं लोगों को सताया है, बहुत ज्यादा बुरी बातों का प्रयोग किया है। हो सकता है ऐसा जातक पूर्व जन्म में तंत्र मंत्र का ज्ञाता था और तंत्र मंत्र के ज्ञान से औरों को इसने नुकसान पहुंचाया है। इस जन्म में शनि और राहु के इस संबंध से नाना प्रकार के रोग, दीर्घकालिक रोग, शत्रु पीड़ा, अपनों का सुख कम मिलना, लगातार रोग से जूझते रहना, ऐसी स्थिति जातक के जीवन काल में उत्पन्न होगी। याद रखिएगा, इन सब के पीछे तर्क यही है कि ऐसे जातक ने पूर्व जन्म में, चूंकि ये तंत्र का जानकार था, और अब यहां एक बड़ा गंभीर प्रश्न खड़ा होता है। हम अपने आ-, आसपास जितने लोगों को देख रहे हैं, चलिए जिनकी कुंडली के दूसरे भाव में शनिदेव बैठे हैं, हम कितने ऐसे लोगों को जानते हैं? आप भाई पूर्व जन्म की कुंडली की चर्चा चल रही है ना, तो हमारा ये जो आज का जन्म है वही फिर अगले जन्म में आपका पूर्व जन्म बन जाएगा, यही सत्य है ना। तो जिनकी कुंडली के दूसरे भाव में शनिदेव हैं, क्या वो सभी लोग तांत्रिक हैं आज के समय में? जवाब है नहीं। तंत्र का असल, असल मतलब कई बार लोग समझ भी नहीं पाते हैं। मैंने अपने कार्यक्रमों में कई बार इस बात का जिक्र किया है कि तांत्रिक हम सभी हैं। मैंने एक तर्क दिया था कि यदि आपको रोटी गोल गोल बनाने, बनाने आ जाती है तो ये तंत्र है आपका, यही यंत्र है आपका। तंत्र कोई अलग चीज नहीं है, मंत्र कोई विशेष अलग चीज नहीं है। मंत्र में भी यही अक्षर हैं। हम ध्यान से उसको समझेंगे तो मंत्र के अक्षर कोई अलग से थोड़ी उत्पन्न होते हैं। इन्हीं अक्षरों से बनाए गए हैं मंत्र, इन्हीं अक्षरों से बनता है यंत्र, इन्हीं अक्षरों से होता है तंत्र। दूसरों के प्रति आज के समय में क्या हर व्यक्ति, विशेष करके हम बात शनि की ही कर लेते हैं, दूसरे भाव में शनिदेव हों तो ये मंत्र तंत्र प्रयोग के पीछे का जो तर्क है वो यही है कि क्या द्वितीय भाव के शनि दूसरों के प्रति, कई बार तो ऐसे लोग परिस्थितियों को देख करके बोलने वाले, कई बार चापलूसी करने वाले, और कई बार चापलूसी न करें तब भी ऐसी कड़वी वाणी बोल देते हैं कि सामने वाले को बहुत बुरा लग जाता है।
अगर गुप्त रीति से सामने वाले के लिए यदि आप षड्यंत्र रचते हैं, द्वितीय भाव का शनि ये कराते हैं, तो यही तंत्र प्रयोग है, ये आपने किया है और उसी का दंड अगर शनि राहु के साथ है तो इस जन्म में आपको मिलेगा। स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी, कोर्ट कचहरी से संबंधित परेशानी, व्यर्थ का व्यय, छोटे भाई बहनों का सहयोग न मिलना, मित्रों से धोखा, पड़ोसियों से धोखा, व्यर्थ की परेशानियां जीवन काल में लगी रहेंगी। आजमा लीजिए। सवाल खड़ा होता है क्या करें? अब कुछ करने की आवश्यकता नहीं। जब जन्म कुंडली के षष्ठ में शनि राहु इत्यादि ग्रहों से पीड़ित हैं तो सबसे पहली बात तो यही है कि सबकी मदद करिए, सबका हित करिए, सबका भला करिए। जो गलती पूर्व में हो गई है, यानी जलसी के चलते इंसान किसी का बुरा तभी करता है, अन्यथा अगर आप देखें तो एक उदाहरण से देखिए, हर वर्ग के लोगों में एक प्रतिद्वंदिता है। भिखारियों में एक अलग प्रतिद्वंद, आपस की प्रतिद्वंदिता, और अमीर खानदान में जो सबसे अमीर लोग हैं उनके अंदर अपनी एक अलग प्रतियोगिता, तो वही मध्यम वर्गीय में अलग प्रतियोगिता। क्या आप अगर मध्यम वर्गीय हैं तो भिखारियों के बीच जो प्रतियोगिता है उसमें कभी आप सम्मिलित हुए हैं? नहीं हुए हैं। आप अपने मध्यम वर्गीय लोगों में ही प्रतिद्वंदिता और प्रतियोगिता में लगे होंगे। वैसे ही बड़े लोग अपने में लगे हैं। आपको अब यही नहीं करना है, किसी से किसी तरह की प्रतियोगिता नहीं, प्रतिद्वंदिता नहीं, किसी को नीचा नहीं दिखाना, किसी को ईर्ष्या किसी से नहीं करना। बस यही कर लीजिए, आपके जो पूर्व के कर्म हैं वो कट जाएंगे, पाप हैं वो कट जाएंगे। चलिए चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज अष्टम में है और ये चंद्रमा थोड़ी देर तक शनिदेव के नक्षत्र में सात चौवन तक और इसके पश्चात फिर पूरे दिन बुध के नक्षत्र में। अब देखा जाए तो कल के ही भांति ये चंद्रमा शनि राहु की दृष्टि से दृष्ट गुरु से षडाष्टक योग में, पर आज भी आप मंगल के प्रभाव में हैं, फलतः ठीक है दिन आपके लिए। गीता है आपके पास होगा ही, अट्ठारहवें अध्याय का पाठ करिए या श्रवण भी करेंगे तो बात बन जाएगी। बाकी जरूरत पड़ने पर आपको सहयोग मिलेगा, जो भी आपके नज़दीकी रिश्तेदार मित्र इत्यादि होंगे उनसे सहयोग मिलेगा। उच्चाधिकारी आज आपकी बात से सहमत होंगे। कार्यस्थल पर सप्ताह का पहला दिन होगा आपके लिए, बढ़िया है। किसी बुजुर्ग की सलाह या छोटे भाई बहन की भी सलाह आपको मिल जाए तो दोनों से आपको फायदा मिल सकता है।
जल्दबाजी मत करिएगा, मंगल के प्रभाव में है सो थोड़ा पेशेंस रखिएगा, इंतजार करने में ही भलाई है। और व्यापारियों की बात करूं तो ठीक रहने वाला दिन, व्यापार को बढ़ाने की कोशिश आप करिए, सफलता मिलेगी। आय में थोड़ी कमी हो सकती है पर घबराने की जरूरत नहीं है। गोचर कुंडली में अष्टम का चंद्रमा है, अगर थोड़ी कमी के साथ भी दिन ठीक ठाक बीत जाए तो क्या कहना, गुस्सा मत करिएगा, क्रोध से बचिएगा, अन्यथा आपके काम बिगड़ेंगे। दाम्पत्य जीवन आपका ठीक मैं देख रहा हूं, अविवाहित हैं तो विवाह का प्रस्ताव आपको मिलने वाला है और प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से भी आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा। विद्यार्थियों के लिए आज के दिन को मैं बहुत अच्छा कहूंगा, विशेष करके अगर आप रिसर्च फील्ड के विद्यार्थी हैं, मेहनती हैं तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। स्वास्थ्य में कफ जन्य रोग की संभावना है तो थोड़ा स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। कई बार चंद्रमा राशि परिवर्तन से पूर्व अपनी विशेष परेशानियां दे देते हैं तो कफ जन्य रोग। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज लाल है और निवेश इत्यादि करते हैं तो जानकार की राय से करें। वृषभ के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से सप्तम में आज बुध के नक्षत्र में होंगे सात चौवन के बाद, और आज आप बुध के ही विशेष प्रभाव में, कहना नहीं, बहुत बढ़िया है दिन। इलायची पांच खड़ी इलायची जो है गणेश जी को अर्पित करिए और दिन भर में एक एक करके उसका सेवन कर लीजिए। बुध का प्रभाव जैसे आप धीरे धीरे करके अपने भीतर लेते जाएंगे, आपका दिन और बढ़िया होता जाएगा। उपहार मिलेगा, अधिकारी वर्ग आपसे खुश रहेंगे। कोई बड़ा फैसला आप करना चाहते हैं तो करिए। मन की बात लेकिन हर किसी से शेयर मत करिए। बाकी एकाग्र होकर के जो भी आप काम करेंगे, यूं समझ लीजिए कि बुध का विशेष प्रभाव होने के चलते मैनेजमेंट और एकाग्र होकर के काम जहां की आपको सफलता मिलनी ही मिलनी है। किसी पुराने परिचित से मुलाकात करनी है, कर सकते हैं। बस एक और बात ध्यान रखिएगा, कोई भी काम अधूरा मत छोड़िएगा, इससे आपको नुकसान होगा। विवाद से बचने की कोशिश करिए। व्यापारियों के लिए आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा, खर्च पर अपने कंट्रोल रखिएगा और जो लोग अविवाहित हैं उन्हें विवाह का प्रस्ताव मिलने वाला है। प्रेम विवाह संबंधी मामलों में भी यदि कहीं कोई उलझन या परेशानी थी तो वो दूर हो जाएगी। यानी कुल मिलाकर के दिन ठीक है। विद्यार्थियों को थोड़ी टेंशन रहने वाली है, मन पढ़ाई से भटकेगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कोई विशेष परेशानी तो नहीं है। जीवन साथी को किसी न किसी बात को लेकर के थोड़ी चिंता हो सकती है। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है। निवेश आप करें। मिथुन के जातकों की यदि हम बात करें तो आज गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से षष्ठ में, शनि और बुध के नक्षत्र में पूरे दिन, और आज आप शुक्र के प्रभाव में हैं। सफेद वस्त्र धारण करिएगा और इत्र का प्रयोग करिएगा, साफ सुथरे वस्त्र का प्रयोग करिएगा। पिता की सलाह से कोई कार्य करिएगा, दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। किसी से शत्रुता पालने की आवश्यकता नहीं, सबसे मैत्री भाव बना करके चलिएगा। ज्यादातर काम आपके वक्त से पहले पूर्ण हो जाएंगे। और मीठा बोलने का प्रयत्न करिएगा, व्यर्थ के व्यय पर अंकुश लगाइएगा और जो भी फैसला आप ले लेना चाहते हैं लीजिए, दिन अच्छा दिखाई पड़ रहा है। यात्रा सावधानी के साथ, विशेष करके वाहन इत्यादि चलाते हैं तो बहुत सावधानी बरतिएगा। और हाँ, छोटी छोटी बातों पर अगर आपको गुस्सा आए तो समझ लीजिए दिन खराब होगा, तो गुस्से पर अपने नियंत्रण रखिएगा। दाम्पत्य जीवन आपका सुखमय दिखाई पड़ रहा है। प्रेम संबंध के मामले में भी सफलता है। प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो करिए। और विद्यार्थियों के लिए तो अनुकूल ही है दिन हर तरह से। स्वास्थ्य में भी कोई विशेष परेशानी नहीं, वाहन बस सावधानी के साथ चलाइए। लकी अंक आपके लिए आज तीन, लकी कलर आपके लिए आज केसरिया है। निवेश भी आप करें।
कर्क के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से चतुर्थ में, और ये चंद्रमा देखा जाए तो क्रमशः शनि और फिर बुध के नक्षत्र में, और आज आप पूरे दिन शनिदेव के नक्षत्र में, यानी शनिदेव का विशेष प्रभाव आप पर रहने वाला है। थोड़ा सचेत रहना होगा। स्नान के जल में दो चुटकी काला तिल मिला लीजिएगा और उसी स्नान से, जल से स्नान करिएगा। कोई बड़ा परिवर्तन चाहते हैं तो अभी उसके लिए दिन ठीक नहीं है। अचानक कोई कार्य मत करिए, जोश में आकर के कोई काम मत करिए, बिना विचारे कोई हाथ काम हाथ में मत ले लीजिए। ऑफिस या फील्ड वर्क जरा सचेत रहिएगा। मानसिक अशांति और दबाव आप पर व्यर्थ रहेगा और व्यर्थ का रहेगा, और उच्चाधिकारियों का भी विशेष प्रेशर आप पर रहने वाला है। व्यापारियों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत अच्छा नहीं कहूंगा। एक काम निपट जाए तभी दूसरे काम में हाथ डालिए। आज नकारात्मक विचार भी आपको घेरे रहेंगे। भावुक होकर के कोई कदम मत उठाइए। प्रेम संबंध में उतार चढ़ाव की स्थिति है, हालांकि जीवन साथी का सहयोग आपको मिलेगा। और बात यदि विद्यार्थियों की करें तो मेहनत जितना अधिक से अधिक हो सके करिएगा, मेहनत से पीछे मत हटिए। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में भी थोड़ी परेशानी है, उतार चढ़ाव की स्थिति रहने वाली है, तो स्वास्थ्य को लेकर के भी सचेत रहना होगा। लकी अंक चार, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है और निवेश भी आप ना करें। सिंह के जातकों की बात करूं तो गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से चतुर्थ में, क्रमशः देखा जाए तो शनि और फिर बुध के नक्षत्र में मंगल का विशेष प्रभाव है आप पर। मंगल के प्रभाव को बढ़ाइए, लाल चंदन का लाल चंदन अपने माथे पर लगाइए, जल में लाल चंदन डाल करके स्नान करिए। आज शिवलिंग पर लौंग अर्पित करिए नौ की संख्या में, ये भी आपके लिए बढ़िया होगा। एक करके आप उसको खाइए ताकि मंगल का प्रभाव और बढ़ता चला जाए। बाकी दिन अच्छा है, परिणाम मिलेगा ठीक ठाक। याद रखिएगा कि शनि के नक्षत्र में होने के चलते चंद्रमा बुध के नक्षत्र में थोड़ी परेशानी भी होगी, माता के स्वास्थ्य को लेकर के चिंता होगी, लेकिन वैसे दिन ठीक है। मंगल का प्रभाव आप पर विशेष होने से ऊर्जा बना रहेगा, तो सब काम आप आसानी से कर लेंगे और मेहनत तो आपको करना ही है, परिणाम मिलेगा। व्यापारियों के लिए आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। बाकी अगर देखा जाए तो कुल मिलाकर के कोई नया व्यापार इत्यादि शुरू करने की सोच रहे हैं तो करिए, कदम आगे बढ़ाइए, सफलता मिलेगी। कहीं पैसा फंसा हुआ था वो वापस पाने के लिए बढ़िया है दिन, और कारोबार आपका व्यवस्थित रहने वाला है। यात्रा आप कर सकते हैं और निवेश सावधानी के साथ अवश्य करिए। बस इतना ही ध्यान रखिए कि मंगल का विशेष प्रभाव है, सो अचानक कोई फैसला मत लीजिए, झूठ का सहारा मत लीजिए। बाकी लव लाइफ ठीक है, दाम्पत्य जीवन भी पूरी तरह से सुखमय रहने वाला है। और विद्यार्थियों के लिए आज के दिन को मैं बेहद खास कहूंगा। जितने भी मेडिकल फील्ड के विद्यार्थी हैं उनके लिए दिन को खास कहा जाएगा। स्वास्थ्य के मामले में माता के स्वास्थ्य का आपको विशेष ख्याल रखना है। बाकी स्वास्थ्य से संबंधित कोई परेशानी नहीं है। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज लाल है। कन्या के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से तीसरे में, बुध के नक्षत्र में रहेंगे पूरे दिन, और आप सूर्य सूर्य का प्रभाव आप पर विशेष रूप से बहुत बढ़िया है। बिल्वपत्र पर लाल चंदन से राम राम लिख करके शिवलिंग पर चढ़ाइएगा।
आपकी कामना पूर्ण होगी। उच्चाधिकारी आपको महत्व देंगे। कार्यक्षेत्र में मान सम्मान में वृद्धि होगी, मदद मिलेगी। कोई उलझन थी, पुरानी समस्या थी, वो सुलझेगी। प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से भी आज का दिन बढ़िया है। यानी कुल मिलाकर के देखें तो आज ये प्रयोग कर लीजिए, सब कुछ ठीक है। घर परिवार से संबंधित यदि कहीं कोई चिंता थी तो वो चिंता दूर होगी। पूरे परिवार का सहयोग मिलेगा। रोजमर्रा के सभी काम पूरे पूरे होंगे। भूमि भवन से संबंधित काम बनते दिखाई पड़ रहे हैं। तो वहीं कारोबारियों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। और हाँ, मेहनत से पीछे मत हटिएगा। आज एक्स्ट्रा मेहनत करिए, थोड़ा जोखिम भी उठाइए, खर्च पर अपने नियंत्रण रखिए, बहस विवाद से जितना हो सके दूरी बना करके रखिए। अच्छा है दिन। बाकी प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। प्रेम के क्षेत्र में सकारात्मक परिणाम मिलेगा। दाम्पत्य जीवन भी अनुकूल और घर का वातावरण भी पूरी तरह से अनुकूल। यानी कुल मिलाकर के देखें तो दिन ठीक है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें कहीं कोई परेशानी नहीं है, अगर था भी तो उससे सुधार होगा। तो बढ़िया है दिन। लकी अंक आपके लिए आज छह और लकी कलर आपके लिए आज ऑरेंज है। निवेश भी करिए। तुला के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से दूसरे में, बुध के नक्षत्र में। व्यर्थ के व्यय से बचिए। मद्यपान मांसाहार से दूरी बनाइए। राहु का विशेष प्रभाव रहने वाला है। मादक पदार्थों से जितना हो सके दूरी बना करके रखिए। हालांकि भैरव जी के मंदिर में जाकर के आज दर्शन करिए और हो सके तो तंबाकू या कोई मादक पदार्थ अगर वहां जाकर के आप दान कराएं या वहां बैठे भिखारियों को आप दे आएं जो सेवन करते हो, तो आपको इससे विशेष फायदा मिलेगा। खुद नहीं करना, दान करने की बात कर रहा हूं। बाकी कार्यक्षेत्र में आज आपके लिए लोग मददगार साबित होंगे, खुशी मिलेगी। जो आपके अधीनस्थ हैं उनसे आपको सहयोग मिलेगा। बिना विचारे कदम मत उठाइएगा, बिना विचारे कोई वादा मत करिएगा। कोर्ट कचहरी से संबंधित कहीं कोई मसला है वहां पर आप समझ लीजिए मजबूत हैं। वाहन का उपयोग सावधानी से करिएगा और किसी को उधार मत दीजिएगा, दिलवाइएगा भी मत। बाकी मकान इत्यादि से संबंधित कोई कार्य आपका है तो वो काम बनने वाला है। प्रेम संबंध के मामले में दिन ठीक है, परंतु प्यार का इजहार नहीं करना, यहां विवाद की संभावना होने वाली है। विद्यार्थियों के लिए आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। मेहनत के अनुकूल परिणाम मिलने वाला है। स्वास्थ्य के मामले में पेट की जलन की स्थिति है तो खान पान पर नियंत्रण जरूरी रहेगा। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज सफेद है और निवेश आप करें। वृश्चिक के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि पर, शनिदेव के नक्षत्र में पूरे प्रातःकाल सात चौवन तक, फिर बुध के नक्षत्र में, लेकिन गुरु का विशेष प्रभाव है आप पर। फलतः केसर का तिलक लगाइए, गुरु के बल को और बढ़ाइए, पीले रंग का वस्त्र धारण करिए, स्वर्ण जल से स्नान करिए, अचानक धन लाभ होगा। प्लानिंग के साथ काम करिएगा तो सभी काम बनेंगे और जो आपके बड़े वरिष्ठ हैं उनका सम्मान करेंगे तो भी आपके काम बनेंगे। बाकी घटने वाली घटनाओं का पूर्वाभास होता रहेगा, अतः जो भी परेशानी आने वाली है उससे आप बच सकते हैं। एकाग्र होकर के काम करेंगे, सोच विचार करके, तो अवश्य फायदा मिलेगा। याद रखिएगा, बहाना नहीं बनाना, जो काम आज आपने ले लिया है उसे ईमानदारी के साथ पूरा करिए। संतान पक्ष से कोई अच्छी खबर मिलने वाली है। व्यापारियों के लिए आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा। व्यापार से संबंधित फायदा दिखाई पड़ रहा है। कहीं पैसा डूबा हुआ था वापस आता दिखाई पड़ रहा है। नौकरी करने वालों को अगर ट्रांसफर चाहिए तो उसका भी इशारा मिल जाएगा।
यानी कुल मिलाकर के दिन अच्छा है और कोई निवेश इत्यादि भी कर रहे हैं तो कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन में थोड़ी अनबन की स्थिति है तो वो जरा प्रेम से पेश आइए ताकि सब कुछ ठीक हो जाए। विद्यार्थियों को जल्दबाजी नहीं करना चाहिए, आत्मविश्वास में आपकी वृद्धि होगी इससे। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो कोई विशेष परेशानी तो नहीं है। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज, चूंकि ग्रह स्थिति ऐसी है, देवगुरु का प्रभाव है, तो पीला, इसी रंग को आपको आज इस्तेमाल करना है, इसी रंग का वस्त्र इत्यादि धारण करना है। धनु के जातकों की बात करें तो आज गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से बारहवें में बुध के नक्षत्र में और गुरु का विशेष प्रभाव है, तो आप भी गुरु के बल को और बढ़ा लीजिए। केसर का तिलक लगाइए अपने माथे पर और स्वर्ण जल से स्नान करने से भी गुरु का बल बढ़ता है, पीले रंग के वस्त्र से भी गुरु का बल बढ़ता है। सकारात्मक होकर के आगे बढ़िए और खुले दिमाग से विचार करिए। कार्यक्षेत्र में दिन बहुत बढ़िया है, सब आपके पक्ष में है, उच्चाधिकारी भी आपके सहयोग में है, समर्थन मिलेगा, सहयोग मिलेगा। राजनीतिज्ञ है तो दिन बहुत बढ़िया है, व्यापारियों के लिए बहुत बढ़िया, परंतु कोई काम जल्दबाजी में मत करिए। यात्रा सावधानी के साथ करिएगा और किसी को धन उधार देना और दिलाना दोनों नहीं करना। संतान पक्ष से कोई अच्छी खबर मिलने वाली है, नया मोबाइल, वाहन इत्यादि खरीदने की योजना बना रखा है आपने, खरीद सकते हैं, परंतु अपनी गुप्त बात हर किसी से शेयर मत करिए। जीवन साथी की भावनाओं का सम्मान करिए। और बाकी अगर कुल मिलाकर के देखें तो ठीक है, दिन शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो सावधानी के साथ करिएगा, लाभ अवश्य होगा। और हाँ, आज विशेष करके भोजन का ख्याल रखें, बासी भोजन, मसालेदार भोजन, इससे आपको बचना है। लकी अंक तीन और लकी कलर आपके लिए आज पीला है। मकर के जातकों की बात करें तो आज शुक्र के प्रभाव में है और गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से एकादश में बुध के प्रभाव में। कहना ही नहीं, दिन बहुत बढ़िया है। शुक्र का बल और बढ़ाइए, सफेद वस्त्र धारण करिए, इत्र का प्रयोग करिए, साफ सुथरे वस्त्र पहनिए, जीवन साथी का सम्मान करिए, आत्मविश्वास से वृद्धि होगी, नारी का सम्मान करिए, सोचे हुए काम पूर्ण होंगे, किस्मत का साथ मिलेगा, आपकी योजना सफल होगी। पारिवारिक जीवन में यदि कहीं कोई गलतफहमी परेशानी थी वो दूर होगी। यानी कुल मिलाकर के आज का दिन आपको सफलता प्रदान कराने वाला है। जिस तरह की भी परेशानी से जूझ रहे थे मुक्ति मिलेगी। अपने काम के प्रति जितना हो सके ईमानदार बनकर के रहिए। व्यापारियों के लिए आज के दिन को मैं श्रेष्ठ कहूंगा। ऑफिस हो या कोई छोटा व्यापार या बड़ा व्यापार, सभी कार्य आपके अच्छे दिखाई पड़ रहे हैं। जीवन साथी से सहयोग मिलेगा। प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से भी दिन बढ़िया है। दाम्पत्य जीवन भी आपका सुखमय है। विद्यार्थियों के लिए दिन बहुत अच्छा। यानी कुल मिलाकर के देखें तो मकर के जातकों के लिए हर तरह से दिन खास है। लकी अंक आपके लिए आज तीन और लकी कलर आपके लिए आज सफेद। कुंभ के जातकों की बात करूं तो आज आप भुवन भास्कर के प्रभाव में हैं, सूर्य के प्रभाव में हैं और गोचर कुंडली में चंद्रमा दशम में बुध के प्रभाव में। प्रातःकाल खाली पेट थोड़ा गुड़ खाइए और दो बातों का ख्याल रखिए, बॉस और पिता दोनों का सम्मान करिए, इनकी कही बात को काटिए मत। फिर देखिए कोई काम रुकेगा नहीं, जो भी महत्वपूर्ण काम है आपके बनेंगे। लोगों से मुलाकात इत्यादि करने में भी आपको फायदा मिलेगा, मदद आपको मिलेगी और कार्यस्थल पर भी देखें तो आज का दिन बहुत अच्छा हो जाएगा। कोई नया कार्य शुरू करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। मन की बात हर किसी से शेयर नहीं करनी और आपके माता पिता की बात को काटनी नहीं है, बस इतना ही। व्यापार से संबंधित कोई टेंशन परेशानी थी वो दूर होगी।
और बाकी आपको अपने स्वास्थ्य का जरा ख्याल रखना होगा। आज सिरदर्द की शिकायत संभव है तो वो देख लीजिएगा। और हाँ, जबरदस्ती कोई काम पूरा करने की कोशिश मत करिए, परिस्थितियों को देखते हुए काम पूरा करने की कोशिश करिए। दाम्पत्य जीवन सुखमय है। विद्यार्थियों को एक्स्ट्रा मेहनत करने की सलाह देता हूं। और स्वास्थ्य के मामले में कहीं कोई विशेष परेशानी नहीं। पिता के स्वास्थ्य में यदि परेशानी है तो उनका ख्याल जरूर रखिए। लकी अंक पांच और लकी कलर आपके लिए आज क्रीम है, क्रीम कलर का इस्तेमाल करिए। मीन के जातकों की बात कर लेते हैं। आज गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से नवम में है, बुध के नक्षत्र में, और आपके ऊपर शनिदेव का विशेष प्रभाव है। एक दो बातें बता देता हूं, वो करिए। आज आठ दाना काला उड़द ले लीजिए और ले जाकर के हनुमान जी के बाएं पैर पर अर्पित करिए, हनुमान जी का ध्यान करके। परेशानियां कम होंगी, मदद मिलेगी। और कोई बड़ा कदम उठाने की सोच रहे हैं तो वो भी उठा सकते हैं, जिससे करियर में ऊंचाई मिले। नौकरी करने वालों के लिए आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। हालांकि पैसा जरा फंसने वाला है, ये ध्यान रखिएगा। बहुत सोच समझ करके काम करना है, बिना विचारे कहीं कोई वादा मत करिएगा। कारोबारियों की बात करूं तो कारोबार ठीक रहेगा, पर क्रोध पर अपने नियंत्रण रखिएगा। लेन देन के मामले में सावधानी बेहद आवश्यक है। जीवन साथी से यदि कोई राय मिले तो उस पर अमल अवश्य करिएगा। प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से दिन को साधारणतया ठीक कहूंगा। विद्यार्थियों के लिए समय अनुकूल है, सफलता मिलेगी। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो गैस व एसिडिटी से संबंधित परेशानी दिखाई पड़ रही है, तो खान पान पर ध्यान दीजिएगा। लकी अंक आपके लिए आज तीन और लकी कलर आपके लिए आज पीला है। निवेश आप जानकार की राय से करें। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए आज आपके पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।